Hello my dear students, welcome to my channel Hindustan Knowledge. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम हमारे चैनल पे 2024 में जो Atul Maheshwari Scholarship का एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए बच्चों को प्रिपेयर करवा रहे हैं। ठीक है, मेरी प्रीवियस वीडियोस के अंदर मैंने आपसे हिंदी और इंग्लिश के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया था जो आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम उन सभी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो आपके Atul Maheshwari Scholarship 2024 के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना क्योंकि आने वाले टाइम में मैं और भी ऐसे वीडियोस को लेकर आऊँगी जो आपके एग्ज़ाम में हेल्प करेंगे। तो चलते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन पे। जो हमारा पहला क्वेश्चन है उसके अंदर हमसे पूछा है कि राजस्थान जो राज्य है उसकी राजधानी क्या है। तो बच्चों, आपको पता होगा कि राजस्थान की राजधानी है आपकी पिंक सिटी जिसको हम कहते हैं, और वह क्या है, वह है आपका जयपुर। ठीक है, सो राजस्थान की कैपिटल is Jaipur. Maharashtra का पारंपरिक व्यंजन कौन सा है? यहाँ पे हमसे महाराष्ट्र का व्यंजन पूछा है। ऑप्शंस में है आपके पास लिट्टी चोखा, पोहा, पूरी सब्जी या पुरण पोली। तो बच्चों, इसका जो राइट आंसर है वह है पुरण पोली। ठीक है, तो जो ये पुरण पोली है वो कहाँ का है? महाराष्ट्र का पारंपरिक व्यंजन है। क्या आप मुझे महाराष्ट्र की कैपिटल बता सकते हैं? तो जो महाराष्ट्र है उसकी कैपिटल है आपकी मुंबई। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। असम में कौन सी भाषा बोली जाती है? तो बच्चों, असम जो है, असम में जो भाषा बोली जाती है उस भाषा का नाम क्या है? असमिया। ठीक है, क्या नाम है उसका? असमिया। क्या आपको असम की कैपिटल पता है स्टूडेंट्स? आपको असम की जो कैपिटल है वो नीचे कमेंट करके बतानी है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कुचिपुड़ी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? कुचिपुड़ी डांस। कुचिपुड़ी डांस किसी साउथ इंडिया के स्टेट का डांस है। इसमें हमारे पास ऑप्शन है कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या फिर आपका केरल। तो बच्चों, जो कुचिपुड़ी है वह है आंध्र प्रदेश का नृत्य। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जो पश्चिम बंगाल है। ठीक है, उसका नाम तो पश्चिम बंगाल है लेकिन जिस दिशा में वह है भारत के हिसाब से, वह दिशा कौन सी है? पूर्व की दिशा है। ठीक है, तो कभी कोई पूछे पश्चिम बंगाल कहाँ है तो पश्चिम मत कह देना। तो पश्चिम बंगाल की जो राजधानी है वह क्या है? ऑप्शंस में है आपके पास पटना, कोलकाता, रांची या गुवाहाटी। तो बच्चों, वहाँ पे जो पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता, और एक फेमस रिवर है, उस रिवर का नाम क्या है आपका? उसका नाम है हुगली रिवर। ठीक है, सरसों का साग और मक्के की रोटी, सरसों का साग और मक्के की रोटी कहाँ पे खाया जाता है? किस राज्य का प्रमुख व्यंजन है? ठीक है, ऑप्शंस है पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात। ये तो आपको पता ही होगा कि यह है आपके पंजाब राज्य का प्रमुख व्यंजन। केरल की प्रमुख भाषा, केरल में बच्चों कौन सी भाषा बोली जाती है? ऑप्शंस है आपके पास मलयालम, तमिल, तेलुगु या फिर कन्नड़। सो स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं कन्नड़ जो है वह तो बोली जाती है हमारी कर्नाटका के अंदर, ठीक है। केरल में बोली जाती है हमारी मलयाली भाषा, ठीक है, मलयाली बोली जाती है केरला में। लावणी जो नृत्य है किस राज्य से संबंधित है? लावणी जो है, ठीक है, लावणी एक नृत्य होता है जिसमें एक लड़की होती है जो डांस परफॉर्म करती है। सो इसमें है तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक या पंजाब। सो स्टूडेंट्स लावणी जो है, लावणी नृत्य है आपका महाराष्ट्र का। ओके, कहाँ का है लावणी? महाराष्ट्र का नृत्य है। अब चलते हैं क्वेश्चन नाइन पे। कर्नाटक की राजधानी क्या है? बेंगलुरु, मैसूर, मंगलुरु या हुबली? सो स्टूडेंट्स बेंगलुरु जो है वह है आपकी कर्नाटका की राजधानी। आपको पता होगा कि बेंगलुरु आईटी के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेंटर के लिए। सो, बेंगलुरु को एक और नाम दिया जाता है, ठीक है, वो नाम आपको बताना है। ओके, उसके बाद चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर टेन पे। ढोकला किस राज्य का प्रसिद्ध व्यंजन है? ठीक है, ढोकला महाराष्ट्र का है, गुजरात या उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश? सो स्टूडेंट्स ढोकला जो है वह होता है हमारे गुजरात का प्रसिद्ध व्यंजन। गुजरात की कैपिटल आपकी क्या होगी? आपकी हो जाएगी गांधी नगर। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गोवा, गोवा जो हमारा स्टेट है इंडिया का, उसकी आधिकारिक भाषा क्या है? हिंदी, कोंकणी, मराठी या अंग्रेज़ी? उसके अलावा बच्चों मैं आपको बता दूं कि Goa is also the smallest state of India. India का सबसे छोटा राज्य है गोवा। ठीक है, सो यहाँ पे उसकी आपसे भाषा पूछी है। सो उसकी जो भाषा है वह है कोंकणी, कोंकणी भाषा। ठीक है, और एक चीज़, हाँ, ये मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपको पता होगा कि हमारा जो इधर वाला तट है, जो ये हमारा पश्चिमी तट है इंडिया का, जैसे ये पूर्वी तट है, ये पश्चिमी तट है, सो यहाँ पे ये तीन उसमें डिवाइडेड तट के नाम है, जिसमें से एक तट का नाम है कोंकण तट। ठीक है, तो कोंकण तट क्यों है? क्योंकि वहाँ पे कोंकणी भाषा बोली जाती है, इस वजह से। ठीक है, घूमर राज्य, ठीक है, घूमर गाना सुना होगा आप सभी ने।
तो बताइए कि घूमर राज्य किस राज्य का नृत्य, सॉरी घूमर नृत्य किस राज्य का नृत्य है? राजस्थान का है, मध्य प्रदेश का है, बताइए। सो स्टूडेंट्स बहुत ही इजी है इसको गैस करना, यह है हमारे राजस्थान का नृत्य है, ठीक है। Then जो बिहार है, बिहार जो स्टेट है उसकी राजधानी क्या है? रांची है, पटना है, गया है या मुजफ्फरपुर है? सो स्टूडेंट्स बिहार जो है उसकी राजधानी आपकी क्या है? पटना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बिहू, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? तो बच्चों मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था असम के बारे में, मैंने आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की थी। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि असम के अंदर काजीरंगा नेशनल पार्क है, है ना, और ब्रह्मपुत्रा नदी के पास है वो। और अभी यहाँ पे पूछा है कि असम का नृत्य जो है वो बिहू है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा असम। सो असम के बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन अभी तक हम कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट चलेंगे तमिलनाडु पे। तमिलनाडु की प्रमुख भाषा कौन सी है? तेलुगु, तमिल, मलयालम या कन्नड़? सो स्टूडेंट्स तमिलनाडु की जो भाषा है वह है आपकी तमिल। गुजरात की राजधानी क्या है? सूरत, राजकोट, गांधीनगर या अहमदाबाद? मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपको कि गुजरात की राजधानी है आपकी गांधीनगर। लिट्टी चोखा किस राज्य का व्यंजन है? बच्चों लिट्टी चोखा, ठीक है, बिहार, उत्तर प्रदेश ऑप्शंस में है, उड़ीसा है, तो आपको क्या लगता है इसका आंसर क्या होगा? लिट्टी चोखा जो है वो खाया जाता है आपके बिहार में, आपको याद कर लेना है। उसमें लिट्टी होती है और चोखा होता है, ऐसे गोल गोल बने होते हैं वो खाने के, ठीक है। कथकली किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? ऑप्शंस में है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल, ठीक है। सो सारे के सारे ही हमारे साउथ के हैं। अगर मान लो पेपर में क्वेश्चन आता है और केवल एक साउथ का है और बाकी सारे नॉर्थ के स्टेट्स हैं, तो जो एक साउथ का होगा वो लगा देना कथकली के लिए। पर अभी जब सारे ही साउथ के हैं तो क्या करोगे, तो याद करना पड़ेगा। कथकली जो है वह है आपका केरल का शास्त्रीय नृत्य। केरल की कैपिटल बता दो। केरल की जो कैपिटल है वह है आपकी थिरुवनंतपुरम, ठीक है। उत्तर प्रदेश की राजधानी कानपुर, लखनऊ, वाराणसी या आगरा? तो बच्चों राजधानी पता है, लखनऊ है, ठीक है। रोसोगुल्ला किस राज्य की मिठाई है? रोसोगुल्ला ओडिशा की, उत्तर प्रदेश की, पश्चिम बंगाल की या गुजरात की? बच्चों रोसोगुल्ला आपने सुना होगा बहुत बार। कौन खाते हैं रसगुल्ला? जो बंगाली लोग होते हैं, ठीक है, उनकी प्रसिद्ध मिठाई होती है। सो पश्चिम बंगाल हो जाएगा इसका आंसर रसगुल्ला का। तेलंगाना की आधिकारिक भाषा क्या है? तेलंगाना। ऑप्शंस है तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम।
इसका राइट आंसर होगा तेलुगु। बच्चों आपको पता होगा कि तेलंगाना जो स्टेट है वो, आपको मुझे बताना है कि तेलंगाना जो स्टेट है वो कौन से स्टेट से अलग हुआ, ठीक है। मैं क्वेश्चंस इसलिए पूछती हूँ ताकि आप लोग थोड़ा रिसर्च वर्क भी करो, कभी गूगल पे सर्च करोगे तो एक के साथ चार इन्फॉर्मेशन पढ़ लोगे, सो वो कहीं ना कहीं आपके काम आएगी, ठीक है। तो आपको ये पता करना है कि तेलंगाना इंडिया के कौन से स्टेट से अलग हुआ और कब अलग हुआ, ठीक है। जो भी मैं क्वेश्चंस पूछती हूँ उनके आंसर्स ज़रूर दिया करो कमेंट बॉक्स में, मुझे पता चलता है कि आप लोग अच्छे से वीडियोस को देख रहे हो, है ना। और इसमें से जो क्वेश्चंस आपको पहले से आते होते हैं उन्हें नोट मत किया करो, बाकी जो क्वेश्चंस आपको नहीं आते होते ना उन क्वेश्चंस को शॉर्ट में लिख लिया करो। जब भी आप लिखते हैं तो आप ज़्यादा बेटर तरीके से याद कर पाते हैं, समझ पाते हैं, ठीक है। चलिए, घूमर नृत्य है, घूमर तो फिर से क्वेश्चन रिपीट हो गया है, राजस्थान का है, ठीक है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, ओके। मोहनथाल, मोहनथाल एक मिठाई है, टफ क्वेश्चन है, चलो बताओ किस राज्य की मिठाई है? गुजरात की है, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश? चलो गैस करने की कोशिश करो, या राजस्थान? आपको क्या लगता है कि किसकी होगी मोहनथाल? नाम से कुछ गैस कर पा रहे हो? सो स्टूडेंट्स यह है गुजरात की। पंजाब की प्रमुख भाषा कौन सी होगी? ऑब्वियस सी बात है वो क्या होगी? हमारी पंजाबी होगी, ठीक है। 25 क्वेश्चंस ऑलरेडी हो चुके हैं, आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है बच्चों। भरतनाट्यम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? भरतनाट्यम, ठीक है, आपको पता होगा कि भरतनाट्यम बहुत ही फेमस डांस है। सो आपको बताना है कि भरतनाट्यम जो है वह हमारे किस राज्य से एसोसिएटेड है? तमिलनाडु से है या फिर कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या तेलंगाना? सो स्टूडेंट्स बहुत ईजी है गैस करना, तमिलनाडु का है भरतनाट्यम, आपको याद करना है। जम्मू कश्मीर की राजधानी क्या है? उसकी राजधानी है श्रीनगर। खोरमा किस राज्य का प्रसिद्ध व्यंजन है? बिहार, जम्मू, राजस्थान या गुजरात? खोरमा गेस करो कहाँ का हो सकता है? मुझे तो जम्मू कश्मीर का लग रहा है, बाकी देखते हैं नीचे आंसर में क्या होगा। बिहार भी है क्योंकि बिहार का नहीं हो सकता। सो स्टूडेंट्स खोरमा हमारे जम्मू कश्मीर का ही है, उसके नाम से ही हम अंदाज़ा लगा पा रहे थे, ठीक है। ओडिशा की आधिकारिक भाषा कौन सी है? हिंदी, बंगाली, उड़िया या असमिया? ऑब्वियस सी बात है कि ओडिशा की जो भाषा होगी वो क्या होगी? उड़िया होगी, ठीक है। गरबा, गरबा किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? आप सभी को पता होगा कि जो हमारी गुजरात की स्टेट है वहाँ पे नवरात्रि के टाइम पे सारे के सारे जो गुजरातीज होते हैं वो परफॉर्म करते हैं गरबा डांस, ठीक है। सो गरबा कहाँ का है? हमारे गुजरात का। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। चलिए, हिमाचल प्रदेश की राजधानी, ऑप्शंस हैं धर्मशाला, शिमला, मनाली या फिर आपका सोलन। सो स्टूडेंट्स इसका आंसर है शिमला। सांबर, सांबर है नेक्स्ट क्वेश्चन। इडली, और सांबर खाया है कभी? सांबर जो है वो कहाँ से आएगा, कौन से स्टेट से बिलोंग करता है? ठीक है, साउथ इंडिया का फेवरेट है, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र या केरल। तो सांबर है हमारे तमिलनाडु का। पश्चिम बंगाल की प्रमुख भाषा क्या है? हिंदी, बंगाली, उड़िया या असमिया। तो बच्चों बंगाल में क्या बोली जाएगी? बंगाल में बोली जाएगी आपकी बंगाली। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मेघालय, मेघालय की राजधानी बताइए। इम्फाल, गुवाहाटी, शिलोंग या फिर कोहिमा। ठीक है, क्या है मेघालय की राजधानी बच्चों? शिलोंग है मेघालय की राजधानी। ठीक है, वहीं आपको बताना है गुवाहाटी कौन से किस स्टेट की है, इम्फाल भी किसकी है और कोहिमा किसकी है। तीनों आपको पता होने चाहिए। नॉर्थ ईस्ट के जितने भी स्टेट्स हैं, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट के जितने भी स्टेट्स एंड कैपिटल्स हैं वो याद कर लेना। थोड़े से टफ बच्चों को मतलब कंफ्यूजिंग लगते हैं। सो आप चाहें तो नीचे कमेंट में मुझे सारे सेवन नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स और उनके कैपिटल्स को लिख के भी भेज सकते हैं। Okay, I will appreciate your efforts. Now चलते हैं नेक्स्ट पे। पोहा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात या महाराष्ट्र। पोहा मध्य प्रदेश में खाया जाता है। अगर आप लोग कभी एमपी गए होंगे तो आपको पता होगा कि वहाँ पे जो लोग हैं वो डेली मतलब ऑलमोस्ट खाते ही हैं पोहा सुबह ब्रेकफास्ट में। सो मध्य प्रदेश में खाते हैं पोहा, P O H A, poha. और वहाँ जैसे हमारे यहाँ गलियों में ऐसे ही नॉर्मली भी शॉप्स पे ईजिली मिल जाता है, वो कोई भी बेच रहा होता है उसको पैक कर करके। ठीक है, अब चलते हैं सिक्किम की राजधानी पूछी गई है। सिक्किम, गैंगटॉक, शिलोंग, कोहिमा या फिर अगरतला। तो बच्चों जो हमारा सिक्किम है उसकी राजधानी है हमारी गैंगटॉक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नागालैंड की प्रमुख भाषा पूछी है। ऑप्शंस है हिंदी, अंग्रेजी, नागा और असमिया। खुद ही पता चल रहा है नागा, नागा ही होगी नागालैंड की। ठीक है, चलो मणिपुर की राजधानी अगरतला, इम्फाल, कोहिमा या आइजोल। बच्चों बताइए मणिपुर की राजधानी क्या है? मणिपुर की है आपकी इम्फाल। तवा पराठा किस राज्य का व्यंजन है? तवा पराठा यूनिक क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश ऑप्शंस में है, हरियाणा है, पंजाब है और दिल्ली है। सो यह है हरियाणा राज्य का। तवा पराठा खाते हैं हरियाणा के लोग। ठीक है, उत्तराखंड की राजधानी क्या है? नैनीताल, हरिद्वार, देहरादून या ऋषिकेश। तो बच्चों जो हमारा उत्तराखंड है यानी कि यूके है, उसकी राजधानी है हमारी देहरादून। यूके में हमने एक नेशनल पार्क पढ़ा था जो कि इंडिया का फर्स्ट नेशनल पार्क है, जिसका नाम क्या था? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। ठीक है, ये किस जानवर के लिए फेमस है यही मैंने आप लोगों को बताया था। कमेंट करके ज़रूर बताना। मैंने कम से कम फोर टू फाइव क्वेश्चंस आपसे पूछे हैं जो मुझे कमेंट्स में चाहिए ही चाहिए उनके आंसर्स। ठीक है, जब मुझे लगेगा कि आप लोग बहुत अच्छे से देख रहे हैं तो हम सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, चलो So don't forget to like the video. ठीक है, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना ऐसे और वीडियोस के लिए। ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर देना, जैसे ही न्यू वीडियो आएगा तो फिर आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी। डेली हम क्लास को अपलोड करते हैं। ठीक है बच्चों।